दर्शको नमस्कार मैं वैभुरी तुराज आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे कारिक्रम मेरे सामने बैठे हैं पंडित अशेश अमर पाठक जी आईए गुरुजी से मिलते हैं ये दर्शकों का प्रस्न है या आपका प्रस्न है नहीं नहीं गुरुजी दर्शकों का ही है दर्शकों का दर्शकों मैं आपको ये बताना चाहरा हूं कि रिखाएं बहुत कुछ बोलती हैं ऐसा नहीं है कि ये हाथ की रिखाएं काम नहीं करती है या निर्थक है ऐसा नहीं ये पढ़ने का चाहिए जब जब मैं इस पे अध्यन करता हूँ या आपके हस्तरेखा का अध्यन करके या विश्रेशन करके बताता हूँ तो इसमें बहुत से बातें बहुत सारतक हैं और बहुत प्रभावित करती हैं मेरे मन में यह ऐसा आया कि हस्तरेखा पे एक ऐसी किताब लिखी जाए जो आप तक पहुँचे और आप इसकी घराई को समझें एक व्यक्ति के हाथ में बहुत से सुचनाये हैं अगर देखा जाए तो लाखों प्रकार के सुचनाये हैं जो आपके हस्तरेखा में पढ़ने के लिए उतना अध्यन के आप सकता है जोतिश में एक कुंड़ी है और उसमें बहुत से कार्ज हुए हैं हस्तरेखा में कार्ज कम हुए हैं लिकिन हस्तरेखा में बहुत से किताबे हैं बहुत से हस्तरेखा शास्तरे को आप नाम भी जानते हैं तो हाथ के रिखाएं बहुत कुछ बोलती है करमबधता के लिए जो मैं किताब लिख रहा हूँ जो त्यार है बस कुछ दिनों के बाद वो आपके सामने आएगा उसी समय मैं इसका नाम भी बता दूँगा और वो किताब लिखें उस किताब में मैंने क्या-क्या सोचा पहले तो ये सोचा कि इतनी तरह के सुचनाओं को इतनी आसानी से कैसे लोग याद रख पाएंगे तो इसके लिए मैंने दोहा का सहारा लिया मैं अपने पिता सिरी से कहा कि आप इसको दोहा में बांधिये और मैं एक एक रिखा के ये बारे में सारी सुचनाओं को आपको देते जाऊंगा वो, आप सोच सकते हैं कि कोई भी शूचना जो एक दम सुक्ष़ पिशह है जिसको आप कह रहे हैं कि ये कारज नहीं करता है उस पर जब मैं लिखने लगा तो एक किताब में बारसों से ज़्यादा सुचना मैं नहीं दे पाया जबकि उस पर बहुत से सुचना है तो उसको दोहा पे लिखा गया तो हस्त रेखा में जीवन रेखा क्या बोलता है अब मस्तिस रेखा का क्यार थे हिर्दे रेखा का क्यार थे उसके बाद आप चलिए विवार एका ऐसे बारा रिखाएं जो हैं एक साथ रिखाएं तो समक्स दिखेंगी और पांच रिखाएं जो आपको कभी दिखें या जिसको हम लोग करते हैं कि अप्रतक्ष रूप में प्रभावित करती हैं उसके बाद परवत हैं हाथ की रेखा एक दुसरे से नहीं मिलती हैं नाखुन अगर आप देखें तो नाखुन के जो साइस हैं उसके रूप हैं वो बहुत कुछ बोलती हैं हाथ की जो लंबाई चोड़ाई हैं वो बहुत कु तो ये सारी चीज़ों को अगर देखा जाए तो उसे मैं दोहा में उस बुक को त्यार करवाया और कोशिस किया कि आप इसे अच्छी तरह पढ़ें इसके लिए मैंने हस्त रिखा में जो हाथ ओरिजिनल हो उस पे वो रिखा दिखाने का प्रयास किया हूं कि ताकि आपको और सरल्था से इसके बारे में जान पाएं तो ये ऐसा नहीं है कि रिखाएं नहीं बोलती हैं बहुत पहले जब मैं भी इस पर कार्ज कर रहा था तो एक बढ़े जोती सी पामिष्टे एक हस्त रिखा विशशक से मैं भी यह प्रस्द कर दिया कि यह रेखाएं बोलती है या अपने मन से बोलती है तो उन्हों ने एक बात कहा कि नहीं आप अगर मन से बोलेंगे तो धोखा खा जाएंगे लेकिन अगर रेखाओं की बात बोलेंगे तो हो सकता है एक सो रेखाएं आपको अगर एक रिखा का अर्थ आप जानते हैं हाथ में तो एक ही रिखा की अर्थ बोलिए न क्या जूरत है सभी क्या बोलना अगर भी ना जाने अपने मन से अगर तुक्का लगा देंगे तो निसित आप धोका खा जाएंगे ऐसे में जरूर है कि आपकी हाथ के रिखाएं क्या बोलती हैं और आप क्या बोल देंगे तो ये रिखाएं बहुत कुछ बोलती हैं और बहुत से सुचनाएं देती हैं लेकिन बाया दाया दोनों हाथ के रिखाओं को देखकर आप बोलेंगे तभी आप वहां तक पहुंच सकते हैं और जब आप दे सकते हैं हाँ ये जरूर है अगर उस ब्यक्ति की उस जातक का अगर कुंड़ी है तो कुंड़ी को भी आप मिला लीजे और रेखाएं क्या बोलती हैं उनको भी देख लीजे अंक जोतिस के तरफ चले जाएए अंक जोतिस क्या बोलता है उसको भी देख लीजे आपको लगे या कि मेरी जो हस्ते रेखा पर जो अद्धन है या जो मैं उस पर बताने जा रहा हूँ बहुत सटिक है तो रेखाएं बोलती हैं ऐसा नहीं आदमी अपने मन से बोलेगा तब जरूर धोका का सकता है लेकिन रेखा जो बोलती है उस पर अगर आप भी करें भरोशा करें तो आप ज़्यादा सा टिकता तक पहुंच सकते हैं तो उस किताब में मैं करंबध रूप में हर तरह के हर प्रकार के हाथ की पहले तो आप यह मान कर चलिए कि जो रेखाएं हैं अगर चोड़ी हतेली हो तो रेखाएं पसर जाएंगे वो रेखा चोड़ी हो जाएंगे आपको उस पर गणा करने में दिक्कत होगी तो ये आप समझे कि कितने height के ब्यक्ति कितने लंबाई के ब्यक्ति का कितने centimeter का हाथ होना चाहिए तो आप उसे देखिए तो आपको पता चलेगा कि इतना height के ब्यक्ति का इतनी लंबाई के ब्यक्ति का इतना centimeter का हाथ हो तो वहाँ से हम लोग चलते हैं, उसके बाद कई परकार के हाथ होते हैं, वो हाथ को दिखना है, तो जैसे एक गलास में, आधा गलास जल हो, उस जल को प्लेट में ले लिजिए, वो प्लेट में थोड़ा पसर जाएगा और वो जल में अंतर आ जाएगा, उसके आकार बदल ज जाएगे, जब उनके अपना रूप बदल जाते हैं, जैसे भी एक उदारन दिए प्लेट का, तो रेखा जिस बड़े हाथ में, उनका रूप बदल जाएगा, छोटे हाथ में उनका रूप बदल जाएगा, लंबे हाथ में उनका रूप बदल जाएगा, जैसे आपको उद होता है बहुत भाव उख हो जाएगा और कभी कभी डर ऐसा रहता है कि वो गुस्से में दूसरों को तो कम नुक्सान करेगा अपना जुरू कर देगा तो बहुत से ऐसी बाती हैं जो हाथ के रिखाएं बोलती है जिस मैं कार्ज भी कर रहा हूं वो किताब जल्द आ रही है बस इंतजार आप करें और उससे आपको लगेगा कि यह रिखाएं बहुत कुछ बोलती है हाथ निर्थक नहीं है इन ही कि ऐसा बना हुआ है आप नहीं पढ़ पा रहे हैं नहीं समझा पा रहे हैं नहीं उसको महत्व दे रहे हैं तब तो बात अलग है भारत के जाने माने जोतिश, वास्तू एवं हस्त रेखा विशेशग्य पंडित अशेश समर पाठक जी किसी भी प्रकार की समस्या जैसे विवाव में बादा आना, विवाहिक जीवन में असफलता, संतान सुख की प्राप्ती ना मिलना, शिक्षा एवं शैशणिक में समस् में बाधा, नवग्रह दोश, काल सर्प दोश, पित्र दोश, मांगलिक दोश, वास्तू निवारण एवं जोतिशाय समधान हेतू संपर करें